दोस्तों नमस्कार, हमारे APA palm analysis channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं हाथ की तर्जनी उंगली में तिल के प्रभाव को लेकर। तिल यानी मोल, जिसे मोल भी कहा जाता है। तो हाथ की तर्जनी उंगली में तिल होने से इसका क्या प्रभाव होता है, आइए इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों हाथ की index finger यानी तर्जनी उंगली, ये वाला उंगली, इस उंगली को गुरु बृहस्पति के कारक भावों से जोड़ के देखा जाता है, क्योंकि गुरु बृहस्पति का स्थान इसी उंगली के नीचे के क्षेत्र में इस जगह पर होता है, ये वाला गुरु पर्वत होता है। तो इस उंगली के तीन पर्व, जैसे पहला, दूसरा और तीसरा, इस तीनों पर्वों का अलग-अलग महत्व होता है। तो जाहिर सी बात है इस उंगली की अलग-अलग पर्वों में तिल का होने का प्रभाव भी अलग-अलग होगा। हाथ में सफ़ेद रंग का बिंदु या जिसे सफ़ेदी तिल भी कह सकते हैं, वो अगर इस उंगली के किसी भी पर्व में हो, यहाँ पर हो, इस जगह हो या यहाँ पर हो, तो उस पर्व के कारक भाव से संबंधित शुभ परिणाम ही देखने को मिलता है, क्योंकि सफ़ेद रंग का बिंदु हमेशा उन्नति कारक माना जाता है। कभी-कभी किसी व्यक्ति के हाथों में इस प्रकार के सफ़ेद बिंदु देखने को मिल सकता है, तो ये बहुत शुभ होता है। मगर जब बात आता है ब्लैक मोल या काला बिंदु या जिसे काला तिल कहते हैं और लाल रंग का तिल, तर्जनी उंगली में कहीं पर भी होना इसे शुभ नहीं माना जाएगा। ये इस उंगली की जिस पर्व में रहेगा उस उंगली के पर्व के कारक भाव से संबंधित परेशानियां क्रिएट करेगा। तो सबसे पहले तर्जनी उंगली के पहले पर्व के बारे में बात करें तो तर्जनी उंगली के पहला पर्व ये दर्शाता है इंसान की बौद्धिक शक्ति के बारे में, व्यक्ति की तर्क शक्ति, नेतृत्व करने की क्षमताओं के बारे में। तो अगर किसी व्यक्ति के हाथ में तर्जनी उंगली के पहले पर्व पर तिल हो, काला तिल, तो ये इस व्यक्ति की बौद्धिक शक्ति को प्रभावित करेगा। ज़्यादा संभव है कि ऐसे व्यक्ति तर्क से कुतर्क में उतर आए, किसी से तू तू मैं मैं हो जाने की भी संभावनाएं रह सकता है। खास करके अगर ये व्यक्ति किसी जनसमूह के कार्य क्षेत्र से जुड़ा हुआ हो तो अक्सर ऐसे व्यक्ति की किसी बातों के वजह से कोई बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी क्रिएट हो सकता है, परेशानी क्रिएट हो सकता है। तो अक्सर ऐसे व्यक्ति अपना बातों के वजह से किसी फालतू के झंझट झमेले में पड़ सकते हैं, अपना छवि खराब कर सकते हैं।
तो इसका भी संभावनाएं बनी रहती है। तो ऐसे व्यक्ति अपना बातों पर नियंत्रण रखे तो फिर गलती होने का संभावनाएं भी बहुत कम होगा। तो तर्जनी उंगली की पहले पूर्व में तिल का होना यह व्यक्ति की बुद्धि में एक तरह का दोष को पैदा करता है, जिससे व्यक्ति की बौद्धिक शक्ति, तर्क शक्ति, नेतृत्व करने की क्षमता, ये सारे प्रभावित होता है। अब बात करते हैं तर्जनी उंगली के दूसरी पर्व में तिल के बारे में, तिल के प्रभावों के बारे में। तर्जनी उंगली के दूसरा पर्व, इस पर्व को व्यापारिक पर्व माना जाता है। तो देखा जाए तो तर्जनी उंगली की दूसरा पर्व व्यक्ति के साथ किसी न किसी प्रकारों से धन संबंधित मामलों से जुड़ा हुआ रहता है। तो अगर किसी व्यक्ति के हाथ में तर्जनी उंगली के दूसरा पर्व पर तिल का निशान बने तो ये व्यक्ति को काफ़ी नुकसान कराता है। अब नुकसान कैसा? तो नुकसान ये हो सकता है कि ऐसे व्यक्ति में एक तरह का आलसीपन पैदा हो सकता है। फलस्वरूप ऐसे व्यक्ति की हर काम बहुत डिले होता है, हर कामों में देरी होता है। कभी-कभी किसी इम्पोर्टेंट कामों को ज़्यादा इम्पोर्टेंट ना देना, समय पर काम पूरा ना कर पाना, इन्हीं प्रकार के कारणों की वजह से व्यक्ति को आगे चलकर काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है, खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। और ख़ास करके व्यापारिक वर्ग के लोगों को इसके बारे में बहुत सावधानी बरतना चाहिए। व्यापार में हानि, मानसिक परेशानी, इस प्रकार के संभावनाएं बनते हुए देखा जाता है। दोस्तों, अब बात करते हैं तर्जनी उंगली के तीसरा पोर्व पर तिल के निशानों के बारे में। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में तर्जनी उंगली के सबसे निचले वाले पर्व पर तिल का निशान हो तो यह व्यक्ति के लिए स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियों को पैदा करेगा। ऐसे व्यक्ति को लीवर से संबंधित कोई रोग बीमारी का खतरा रहता है। गलत खान पान के वजह से या बहुत अधिक खाने से लीवर में किसी प्रकार का परेशानियां उत्पन्न हो सकता है। विशेषकर अगर तिल का रंग लाल हो तो ऐसे व्यक्ति की लीवर का परेशानी यानी पेट का परेशानी तो रहता ही है, और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति ज़्यादा टेंशन लेने की आदत होता है ऐसे व्यक्ति को, तो इसलिए शरीर में विभिन्न प्रकार के रोग उत्पन्न हो सकता है। तो तर्जनी उंगली की तीसरा पोर पर तिल का निशान हो तो ये व्यक्ति को स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियों को पैदा करता है। तो तिल का निशान को तर्जनी उंगली के कहीं पर भी अच्छा नहीं माना जाएगा। अगर किसी के हाथ में ये तिल जन्म से ही हो तो इसका प्रभाव बहुत कम होगा, मगर यदि तिल बाद में उभर के आए तो ये व्यक्ति के लिए ज़्यादा परेशानी का कारण हो जाता है।
तो इसका अगर उपायों के बारे में बात करें, क्या है उपाय, क्या करना चाहिए, तो अगर तर्जनी उंगली के पहला पोर पर तिल का निशान हो तो ऐसे व्यक्ति को अपना वाणी पर बहुत कंट्रोल रखना होगा। बहुत अधिक बोलने से बचना है, मतलब शब्दों का इस्तेमाल बहुत ही सोच समझ कर करना है, तो आपके लिए अच्छा होगा। अगर तर्जनी उंगली के दूसरे पोर पर तिल का निशान हो यहाँ पर, तो ऐसे व्यक्ति को आलसीपन से बचना चाहिए। सही समय पर काम को पूरा करने की आदत डालना होगा, तो इससे होने वाले काफ़ी सारे नुकसानों से आप बच सकते हैं। और अगर तर्जनी उंगली के तीसरा पोर पर तिल का निशान हो तो ऐसे व्यक्ति को अपना स्वास्थ्य से संबंधित मामलों में काफ़ी सतर्क, सचेत और सावधान रहना चाहिए। अपना खान पान पर काफ़ी अधिक नियंत्रण रखना होगा, बहुत अधिक या उल्टा सीधा खाने से बचना होगा। इन सबों के अलावा अगर विशेष उपाय के बारे में अगर बात करें तो जब हम गुरु पर्वत पर तिल के बारे में चर्चा करेंगे तो साथ ही साथ उंगली पर तिल के प्रभावों के उपायों के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये थी जानकारी तर्जनी उंगली की तिल के प्रभावों के बारे में। तो दोस्तों, अगर ये जानकारी अच्छा लगे तो कृपया लाइक करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन ऑल पर भी क्लिक करें ताकि अगले वीडियो के जानकारी आप तक पहुंच सके। तो इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।